Hello everyone, welcome to my YouTube channel Maestro Chartist. My name is Rahul. Stock market technical analysis के सीरीज में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम लोग graphite india stock का एनालिसिस करने वाले हैं। मल्टीपल कंफर्मेशन इस स्टॉक में मिले। पहला ये ट्रेंड लाइन के नीचे कंटिन्यूअसली ट्रेड कर रहा था, ट्रेंड लाइन को इसने ब्रेकआउट दिया, रिटेस्ट किया, अपसाइड पे मूव कर रहा है। मैंने आपको अपने पुराने वीडियोज में भी बताया था, कोई भी ट्रेंड लाइन या कोई भी सपोर्ट, कोई भी रेजिस्टेंस मल्टीपल टाइम अगर टेस्ट हो चुका रहता है तो ब्रेकआउट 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 होने के चांसेस बहुत ज्यादा उसमें रहते हैं। फर्स्ट टाइम स्टॉक यहाँ से फॉल हुआ था, जब ये सेकंड टाइम यहाँ पर आया तो यहाँ अपने को कंफर्मेशन मिल गया कि यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बन रही है। फिर एग्जैक्टली अगर आप ट्रेंड लाइन ऐसे ड्रॉ यहाँ पर कर देते तो आप देखेंगे यहाँ पर ऑटोमेटिकली आपको थर्ड टाइम यहाँ से रिजेक्शन मिल गया। जैसे स्टॉक अपसाइड पे गया, यहाँ पर उसने एक रिट्रेसमेंट दिया, फिर अपसाइड पे मूव किया, यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट दिया और अभी कंटिन्यूअसली अपसाइड पे मूव कर रहे हैं। अगर आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के बारे में नहीं पता है तो मैं आपको इस वीडियो में ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी बता देता हूँ कि अगर आपने कोई स्टॉक बाय किया है तो किस तरीके से आप उसको ट्रेल कर सकते हैं। पहला स्टॉक अपसाइड पे जब जाता है तब वो फर्स्ट टाइम जब रिट्रेसमेंट लेता है, उसके बाद जब वो यहाँ से कंटिन्यू करता है तो ये वाला पॉइंट जैसे ही वो निकालता है तो आप नीचे पे अपना स्टॉप लॉस जो है वो ट्रेल कर सकते हैं। फर्स्ट टाइम आपका जो ये इसने पॉइंट निकाला था तो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस ट्रेल हो जाना चाहिए था। सेकंड टाइम जब इसने अपसाइड पे गया, फिर रिट्रेसमेंट दिया, उसके बाद फिर अपसाइड पे अभी कंटिन्यू किया है तो आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे ट्रेल होके रहना चाहिए। जो एग्जैक्टली अगर आप देखेंगे तो ट्रेंड लाइन का भी इसको सपोर्ट मिला हुआ है। यहाँ पर ट्रेंड लाइन को इसे ब्रेकआउट दिया था, रिटेस्ट किया था, अपसाइड पे मूव किया था। अभी आपकी एंट्री का होनी चाहिए, आपका स्टॉप लॉस का होना चाहिए, आपका टारगेट का होना चाहिए, वो डिस्कस कर लेते हैं। एक रिवर्सल पैटर्न भी मैंने आपको बताया था, inverted head and shoulder pattern का यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है। ये इसका लेफ्ट वाला शोल्डर है, उसके बाद इसने एक नेकलाइन बनाया, उसके बाद इसने यहाँ पे राइट वाला शोल्डर बनाया और इसने ब्रेकआउट देते हुए रिटेस्ट के करते हुए अपसाइड पे बहुत अच्छा मोमेंटम दिया है। जब भी इस टाइप के पैटर्न का फॉर्मेशन होता है तो अपने पास तीन टाइप से अपन स्टॉप लॉस जो है या तीन टाइप से अपन टारगेट जो है वो मैनेज करके चलते हैं। पहला, जैसे ही आपका राइट वाला शोल्डर इसका ब्रेकआउट हुआ हुआ था तो जितना भी यहाँ पे राइट शोल्डर के पॉइंट्स निकल के आए थे वहां आपका पहला स्टॉप, पहला जो आपका टारगेट है वो उतना होना चाहिए था। जो एग्जैक्टली यहाँ पे वन वन फिफ्टीन पॉइंट्स है, तो यहाँ से वन वन फिफ्टीन पॉइंट्स आपका जो है वो पहला टारगेट होना चाहिए था, जो एग्जैक्टली आप देखेंगे तो six sixty four six sixty के पास आपका निकल के आ रहा है। लेकिन अगर आप इस ट्रेंड लाइन को ट्रेड कर रहे हैं और यहाँ पर अभी आप बाइंग कर रहे हैं सिक्स थर्टी के पास, तो आपका प्रीवियस स्विंग के पास स्टॉप लॉस होना चाहिए जो एग्जैक्टली फाइव ट्वेंटी के पास निकल के आ रहा है, और अपसाइड पे टारगेट कितना होना चाहिए। जितना भी आप स्टॉप लॉस का यहाँ पे पॉइंट देंगे, जैसे सिक्स थर्टी वन से लेके मैंने यहाँ पर आप जो पॉइंट अपन ने कंसिडर किया फाइव ट्वेंटी से लेके सिक्स थर्टी वन, तो ये एग्जैक्टली हंड्रेड पॉइंट्स निकल के आ रहा है या हंड्रेड एंड फाइव पॉइंट्स निकल के आ रहा होगा। तो यहाँ से सिक्स थर्टी से आप मिनिमम यहाँ से टू हंड्रेड पॉइंट्स का तो भी टारगेट आपको प्लान करना चाहिए, जो एग्जैक्टली आप देखेंगे तो एट थर्टी के पास निकल के आ रहा है। इसका नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेकआउट दे गए, यहाँ पर अपने को क्लियर कट इंडिकेशन दिख रहा है। सेकंड थिंग, जो पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ था वीकली और मंथली में मैंने आपको बताया था, जितना भी इसका नेक लाइन से लेके जहां तक कि इसका शोल्डर का फॉर्मेशन रहता है, यहाँ पर दो सौ अस्सी पॉइंट्स का फॉर्मेशन है। तो जैसे ये शोल्डर इसने निकाला था तो दो सौ अस्सी पॉइंट्स के लिए तो भी एग्जैक्टली बैठना ही चाहिए। जो आप देखेंगे तो अपन जहां पर अभी एंट्री कर रहे हैं वन is to to का टारगेट ले रहे हैं, दोनों एग्जैक्टली मैच मैच हो रहा है। ये अगर आप देखेंगे तो प्राइस एक्शन पे आपको क्लियर कट दिख जाएगा। स्टॉक डायरेक्टली कभी भी मूव नहीं करता है। तो आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया, अपसाइड पे गया, फिर एक रिट्रेसमेंट दिया, फिर अपसाइड पे गया, फिर एक रिट्रेसमेंट दिया, फिर यहाँ से अपसाइड पे जाएगा, एक रिट्रेसमेंट देगा, और इसी टाइप से स्टॉक जो है कंटिन्यूअसली अपसाइड पे मूव करता जाता है। तो आप यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए इसको जितनी दूर तक के होल्ड करना चाहें आप उतनी दूर तक के इसको होल्ड कर सकते हैं। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको प्राइस एक्शन के पॉइंट्स अच्छे पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपको कोई डाउट है प्राइस एक्शन से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, thank you.